कॉंग्रेस पार्टी की सोच हमें सांसे तुस्ट्री करण की रही है बोट बैक की राजनिती की रही है 2004 में जैसे ही कॉंग्रेस की केंद्रे में सरकार बने उसके सबसे पहले किये गए कामों में था सबसे पहला काम था चुनाव जितने के बाद आंधर प्रदेश में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वर्शन देने का प्रयास यह एक पाइलट प्रजेक्ट था जिसे कॉंग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी 2004 से 2010 के बीच कॉंग्रेस ने चार बार आंधर प्रदेश में मुस्लिम रिजर्वर्शन लागू करने की कोशिश की लेकिन कानूनी अर्चनों की बज़र से सुप्रीम कोड की जागरुकता के कारान वो अपने मन्सूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए 2011 में कॉंग्रेस ने इसे देश में लागू करने की कोशिश की SC, ST को और OBC को मिला हुआ अधिकार छीन करके बोट बेंक की राजलिती के लिए और ओको देने का खेल किया कॉंग्रेस ने इतने प्रयास यह जानते भुजते किये कि यह सब संविधान की मूल भावना के खिलाप था लेकिन कॉंग्रेस ने संविधान की परवान नहीं की बाबा साब आम बेड करकी परवान नहीं की जब करना टका की बीजेपी सरकार ने जब हमें मोका मिला तो हमने पहला काम किया उन्होंने जो SCST से छीन करके मुस्लिम कोटा निकाला था उसको हमने खत्प कर दिया और जिनका हक था उनका हिक्स वरक्षित रखा तो कॉंग्रेस पुरे देश में आग बबुला हो गई साथियों सच्चा ये है कि कॉंग्रेस और इंडी अलाइंस जब सत्ता में था तो ये लोग दलीतों पिछणों के आरक्षन में सेंदमारी करके वोट बैंक पॉलिटिस के लिए उनकी खाज जमात को अलग से आरक्षन देना चाहते थे जबकि संविधान इसके बिलकुल खिलाफ है आरक्षन का जो हक बाबा साहब ने दलीत पिछणों और आधिवास्यों को दिया कॉंग्रेस और इंडी अलाइस वाले उसे मजहब के आधार पर मुसल्मानों को देना चाहते थे मैं कॉंग्रेस को पूछना चाहता हूँ क्या कॉंग्रेस एलान करेगी कि संविधान में दलीतों पिछणों के आरक्षन को आधिवास्यों के आरक्षन को कम करके वो इसे मुसल्मानों को नहीं बाटेंगे जराव देश की जनता को बादा करो कॉंग्रेस जहां भी आए आपको मोहले में आजाए आपके घर में मिलने आजाए जराव खड़े रख करके पूछो करनाटर का आंदर जैसे राज्यों में इनों ने आरक्षन को मजहर प्याधार पर माटने का केल क्यों शुरू किया था